सब्सक्राइब बहुत बहुत स्वागत मैं अपना प्रोग्राम देश प्रदेश लेके हाजरां कोई भी वद्यार थी पामे सिंगा पर पामे साइप्रेस यॉरप यू के यूएस कैनेडा स्टेडिया न्यूजिलेंड जान तो पहला चौंदा है कि मेरी प्रफाइल डेसकस हो जाए मैं नो उत्थों दे कॉल्जिस जनियस्टिया मिल जान उत्थों दे कॉल्जिस कोर्स दी गल हो जावे वीजा एक्सपार्ट्स मेरी प्रफाइल नो जड़ा असेस करें इसे चीजनों त्यान दे विच रख दे हुए वेस्टन ओवर सीज ने बहुत वदिया उपराला जड़ा कीता हो एक तो लेके नौ अप्रेल तक वखवख स्टेटां दे विच और शेरां दे व यॉजिलेंड यॉरप साइप्रेस तो बहुत सारे लोग आ रहे ने इदे विच खासियत एक कोई दिन काफी काफी शेरां दे वेच तो आड़े नेडले शेरां दे वेच रेप्स ने आणगे जिनिए इसकी दे वीजा एक्सपार्ट्स आणगे तुसी अपनी फाइल दिख होएगा केड़े केड़े शेरां देवेच किस किस डेट नो एक प्रोग्राम होगे ओ तफ्सील आज़े प्रोग्राम से स्पेशल असी दसांगे तो हराणा पजाब दिल्ली ते चिन्डिगर दे जिन्ने वी दर्शक ने साड़े स्टूडेंट्स ने और साड़े शोधिनाल प्रदीब जी पर लादा गल कर लिके एक तो चार तक हर्याना जिड़ा है परला में चाहूंगा एक थोड़े जी वेनियो दास दोपार में टीवी स्क्रीन ते भी पफलेश कर दांगे ताके जड़े विचेरे स्टूडेंट्स ने सबंदत स्टूडेंट्स ने उननों डिरेक यमनानगर में और असंद है विरक पैलेश और रोतक में है ब्लैक बग कोफी हाउस तो मिल्ब फर्स्ट अप्रेल को अम्बाला यमनानगर असंद रोतक इन चार जिगह पर सेमिनार्स हो रहे हैं फिर सेकिंड अप्रेल को कुछेतर होटल नाइंध प्लानेट सोनीपत सागर रेस्टोरेंट कैथल होटल गोल्ड इन और हिसार में डबल स्पून के नाम से जगह है होटल है वहां पर यह चार जगह पर हैं सेकिंड अप्रेल कुछेतर स्वानिपत कैथल हिसार थर्ड अप्रेल हमारे करनाल होटल एर्थ प्लानेट लुद्याना धंसला ओ सोरी लाडव धंसला अनाजमंडी पेवा खुस्वंद पैलेस और फत्याबाद में होटल फ्रेंड तो थर्ड अप्रेल को करनाल लाडवा पेवा और फत्याबाद फूर्थ अप्रेल जीन्द होटल अभी नंदन है बिवानी स्री मादव होटल मेहल होटल नरानगर होटल रोयल ब्लू औ अगेन बोलूँ आप फॉर्थ अप्रेल जीन्द बिवानी नरानगर्ड सिर्शा फिर हम पंजाब में आ रहे हैं पंजाब में फिप्थ अप्रेल को अम्रिशेर होटल बैस्वेस्टन है बटिंडा एंड पतियाला के वेन्नूस होटली हम आपको डिक्लेर कर देंगे शिक् भरपूर होटल प्रेजिडेंशी एथ अपरेल को चंडिगर में और नाइन तपरेल को हम दिल्ली में है तो यह दोनों वी जो वेनू है वो वेरी सून हम आपको डिक्लेर करने जा रहे है एक वर फेर दस दिये हरयाणा पंजाब चंडिगर ते दिल्ली पहली डेड़ा परदीड जी ने बोलती तो अड़े टीवी स्क्रीन ते भी फ्लेश है पंज तो लेगे सत पंजाब दे शहरां देवेच हैगा अठ तरीक नू चंडिगर ते नौ नू दिल्ली देवेच हैगा मैं देश दस चुक्के हैं जी यूएस भी है कैनेडा भी है ऐस्टेलिया भी ह जी कि स्टूडेंट्स जीड़ा है पामे रफ्यूज हो चुक्या है पामे उ फ्रेश है गाया पामे उने किते अपलाई किता हुआ उस सिंगल है या स्पॉस है परसेंटेज लो है फंड नी बन पारे सला लैंड वास्ते सेमिनार ने इस मैं अपने अपने वल्लो प्रदीप पास होके निकलेंगे उसके जस्त बाद हम फिर इसलिए कर रहे हैं कि उनको पता होना चाहिए कि किस इंस्टूट से करनी चाहिए इस फिर में रनवीर जी हमारे पास IDP बिटेस कांसल की डेडिकेटी फैकल्टी भी जाएंगी इवन किट भी होगी जो बच्चा हमारे यहां क्लियर मेरे जब क्या वालते है रिजल्ट आएगा उसके बाद मैं करूँगा तो इन में ताइम तो इंटेक बच्चे का निकल जाता है तो फिर्स ताइम हम उन बच्चों को यहां पर ट्रैप करना चाहिए जो बच्चे अभी 12 करके निकले है और उनको पता होना चाहिए क कि वह कहां किस कंट्री में जाना चाहिए तो इसके लिए एक स्पेशल अलग से काउंटर होगा ताकि स्टूडेंट को बताया जाए कि वेस्ट नोसी कितना स्पेशल इल्स पीटी में तो आप हमारे यहां से कोचिंग ले सकते हैं सेकंड लिए उसको मैट्री ले भी यहां सा लोगाइए तो उसको पता होना की कोर्स कौन सा बता की रिलिवेंट कौन सां UH कों सी युनिवर्श्टी को पोसे के सैंक्वीitte में और सकता है कोलेज और युनिवर्स्टी क्वाल्टी क्या है जो यह सारी चीजे बताने के लिए हम बचों के दर्वाजे पर आ बच्चों के सहर में जा रहे हैं तो युनिवर्स्टी और कोलेज के डेलिगेट्स प्लस मैं खोद परी मेरी पूरी डेडिकेट टीम यहां पे होगी सैक्रली बच्छे कुछ मार्केट में ऐसे भी गूम रहे हैं जो तीन बार चार बार पांस पांस बार रिफ्यूज कराकर ब लगेगा क्योंकि एक कंसल्टेंट करता है कि वह कौन सी हर एक प्रोफाइल में कुछ पोजटी होता है अगर वह पोजटी पे चीजों को ध्यान में रखते हो उस पर काम करते हैं तो बच्चे का वीजा निकलता है तो मेरी रिक्वेस्ट लेगी उन स्टूडेंट के साथ ज इस भी कंट्री में जाना चाहते हैं इंटरनेशनल एजुकेशन एक्सपो होगा कैनेड़ा उस्टेलिया न्यूजलेंड यूके यूएसे यूरोप और इवन के आयसे पीटी भी हम इसमें लेके आ रहे हैं तो हर एक कहीं ने कहीं जो कैनेड़ा के लिए यूरोप के लिए जा सकते हो वर्ल्ड क्लास एजुकेशन मिल सकती है बट कम पैसे में मिल सकती है तो सारी की सारी चीज़े अंडर वन रूप आपको मिलेगी प्रदीप जी हुन गल करिए तिन चार किसम दे बच्चे ने पंजाब हरे अनाच या सारे नौर्थ इंडिया प्लस टू करके तो अधे डिप्लोमा की तेने ओ भी तर्डे को डाउन गे तो इनली कुछ खास कागजाद भी रिक्वार्मेंट या हर बच्चा एक सिंपल पास्पोर्ट दसमी बार्मी जो ने क्वैलिफिकेशन किती है उन्हीं कापियां लेके आएगा या जमें के प्लस टू या कोई कोई मास्टर्ज या कोई आई टी उन्हों को लग लग डाकुमेंट्स लेकर आज की डेट में जो हाई कमिशन है वो देखना चाहते कि बच्चे का कोई गैप नहीं होना चाहिए अगर गैप है तो उसमें कहीं ने कहीं कुछ ने कुछ रिलिवेंट उसके पास वाक तो आई विल सजस्ट कि आप अपने डोकुमेंट जरूर करी करें जिसमें आपका पासपोर्ट आयल्स और पीटी काफी बच्चे ऐसे भी आते हैं सर मैंने आयल्स की मेरे साढ़े इच्छे बैना है बट मैं भूल गया मेरे रीडिंग में साढ़े पांस हैं या या उसके डिग्री इसके लगाशन किया और उसके आपने बैचल्स किया या पॉल टेक्नीक दिप्लोमा किया तो सारे समेस्टर की आपकी कहना मेरे प्लसमा आपकी डिग्री या प्रोजिणल सउल्टिकेट होना चीए इफ या धाग उस गैप में आपने क्या किया वो आपक कि सारी activity आपको हमें शो करनी होगी तब ही हम आपको जज कर पाएंगे बता पाएंगे कि exactly आप किस university में किस college में जा सकते हो किस country में आपका वीजा लग सकता है और किस में वीजा के chances काम है delegate साथ होंगे delegate ये document देखके उसी time पे assessment करके students को साथ offer letter भी देदेगे जी परदीप जी केटेगरी हो आएगी जडी के 2018 जा उननी देविच नेक्टिव रिजल्ट लही वेठी है रिफ्यूजल्स हैगी है ओ चलो document लही होगा रिफ्यूजल्स लेटर भी लेया होगा उनना लिए कुछ खास message क्यों कोई विचरा डरया होंदा सैम्या होंदा शूर साथ देखिए यहां depend करता है कि पहली बात तो रिफ्यूजल कुछ नहीं होता एमबसी वीजा देने के लिए बैठी है और रिफ्यूजल भी आते है नो वर्य अबाउट इसका मिलब यह नहीं कि आप वीजा नहीं ले सकते अगर आप वास्तों में जैन्वन है आपकी फाइल में कोई फ्रोड कुछ ना हुआ हो तो मैं आ पंदरा बैकलोग है इसको तीन बार यह रिफ्यूज हो चुका है तीन बार रिफ्यूज होने का मतला है कमड़ तूटना जिए उसके बाद पेरेंट्स की इमत नहीं होती कि बच्चे को बोल पाए कि भई या बच्चा मैं आगे क्योंकि जाहें आ की फेमिलीज है जो हम जि इसके अंदर एक बच्चा है रीबाव दुगल सीडी कोलेज में हमने डाला है ट्वैल्थ की एक बार रिफ्यूज है यह और वन डे में इस बच्चे का वीजा लगा है तीसरा बच्चा है आसदीब कोर है लडकी इसने ट्वैल्थ की ट्वैल्थ के बाद इसने आईटी का किया और एक बार यह भी रिफ्यूज थी और यह बीबीए करने के लिए जा रही है योक विले उनुश्टी में तो ऐसी प्रोफाइल के भी वीजे लगे एक और एक्जांपल देता हूं एक स्टूडेंट था प्रित्पाल उस बच्चे का तीन बार रिफ्यूज हुआ तीन आपने पहली बार जो रिफ्यूज था वो बताया नहीं था आपने कुछ इन्फोर्मेशन हाइड की है और आप अलिजिबल नहीं हो इस बच्चे का तीसरे बार भी रिफ्यूज था चोथी बार उस बच्चे का हमने वीजा लिया और वो फ्लाइ कर रहे हैं तो ऐसी बात न हैं और यह देख के कि इसको वीजा कैसे ले सकते हैं तो बच्चों के वीजे निकलते हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा उन बच्चों को जिनके अल्रेडी रिफ्यूज रिफ्यूज हैं प्लीज एक बर फाइल की फोटो को पी लेके जुरूर मेरे इन फेर्स में कोई अपने डाकुमेंट कोई एजुकेशनल डाकुमेंट्स या कुछ स्पैसिल कुछ लेके होना सब्सक्राइब करता है जिसे ऑस्टेलिया तो अलगी उनकी कंडिशन से कि स्टूडेंट ग्रेजवेट तो उस कास्पेंड या वाइप पी ग्रेजवेट हो मैरीज पुआन होनी चाहिए तो उसी बेस पर हमसेस कर पाएंगे कि आप किस कंट्री में जा सकते हैं आपका हस्बेंड या वाइप बाहर बैटा है चाहीं केनड़ा है चाहीं चाहीं न्यूजलेंड यूरोप है और आप उनको जोई करना चाहते हैं तो रिक्वेस्ट करूँआ कि जो मेन वहां गया हुआ है उसके academic कौन से वीजा पे वो है कितनी duration उसकी बची हुई है वेस्टिलिया कैनेडा यूरोप या न्यूजलेंड जहां भी गए हुए तो वो पूरे document साथ साथ में आप अपने academic passport और आपके वास funding की detail और आपका gap है तो gap में आपने क्या किया है ITR कितने की बढ़ते हैं यह सारी details जरूर लेकिया है आपका वीजा लग जाएगा प्रदीप जी हुन गल करिए उना students ती जिड़े के उनीज पासओट होने हैं उना ली ता मरेका seminar चौन दा को लॉजिक नी को कि पिपर ने इता 18 पासओट बच्चे 17 पासओट बच्चे 16 पासओट बच्चे या रफ्यूजल्स बच्चे ने क्या एक्जाम होने ने उनों बच्चे नों जरूरत को एसेस्मेंट दी 2019 उनको सबसे पहले जरूरत है उनको सबसे पहले जरूरत है अभी तीस तारिक को इन बच्चों के एक्जाम को इनकी एक्जाम खतम हुए है और अगर यह टाइम रहते अच्छा स्टैप नहीं उठा पाई तो पॉसिबिलिटीज रहेंगी मिस गाइडेंस की तरफ ज्यादा एक कंटा कट लेना चाहिए जरूर निकालना चाहिए एक कोस्ट क्योंकि वह एक ऐसे चुराई पर खड़े हैं अगर वह राइट डारेक्शन में जाएंगे तो अपनी जगह पर पहुंस पाएंगे अगर डारेक्शन में नहीं होगे अच्छा कंसल्टन नहीं होगा तो कु होना पड़ेगा क्योंकि अगर आपका गैप पड़ जाता है तो कलको प्रोब्लम होने वाली है सबसे पहली बात इनको बाहर जाना है मेजोटी ऑफ दा स्टूडेंस वान टो गो एप्रोड फोर हार एजूकेशन इनको पता होना चाहिए इनको तो एक एक चीज प्लान करने कि मेरा कौन सा कौलिस कौन सा कोर्स कौन सी युनिवर्स्टी फी स्टक्चर क्या है और मेरे को इंटेक पकड़ने के लिए आइल्स की तिन दिन में करनी पड़ेगी कितना स्कोर्स ही है मेरे को फंड कितने करने है एमबसी फीस कितनी होगी मम्मी पापा के pen card है या नहीं है क कुन कोई डोकुमेंट मुझे प्रिपेर करने है तो हर एक चीज स्टूडेंट को एजन चेक्लिस्ट के साथ दी जाएगी तो वह चेक्लिस्ट लेकर बच्चा अपना जब तक जब तक उसका रिजल्ट्स आए वह चेक्लिस्ट वाले सारे डोकुमेंट कंप्लीट कर लेता है तो उसका कोई गैप नहीं होगा वह बड़ी स्पीड से उसका एडिमिशन होगा इसका वीजा जाएगा मैं मही में रिजल्ट्स आते है बच्चों के एक्जाम के इसके साथ साथ मही से पहले पास उसके पास होना चीए शिक्सीज सिक्ष फाइब फाइब नो लेज दन सिक् इसके इलावा उनके पास फंडिंग मौर कर रहे हैं चोटे चोटे डाकुमेंट्स तो इलावा सब तो वड़ी समस्य जड़ी हो दिया ऑस्टेलिया थे खास्त और न्यूजी लैंड दो वारा फिर कह रहा है न्यूजी लैंड देवे चे-छे मिने पराने फंड नहीं होंद सब्सके करो अगलती है, अपने रिच्ते-फ्रटार अचि सानल्र्थ नहीं पास सब्सक्राइस कोृ। पिए वेलु नहीं रखते, वेलु रखता है, एकनोमिक सिच्वेशन का मतलब यह है, कि आपकी फेमली की एन्वल इंकम क्या है, उनके इत्र कितनी की है, अब मिजोर्टी ओप दा फेमली में, क्या होता है, ना मम्मी की इत्र होती ना पपा की इत्र होती है, जाल का खर्चा 17 में 16 लाइख रपी है, जब 25 लाइख रपी है, जब 25 लाइख यह तारह, जोड़ा, 17 लाइख रपिया कोन करते है? जिसकी आयन्वल इंकम 15 लाइख रपी हो, आत्ट स्वाशन लाइख रपी हो प्लिए का मिलब उनकी इन प्रोफेस्टन के शाव साफ़ इनकी आए पर इत् जी युके दिगल कदे नहीं कर दे सी होने युके दे रेप भी आणगे जा रेप आमे ना आणगे उसी गैड भी करोंगे लुके और आरलेंड भी आईरलेंड जी आरलेंड और युके वारे की रहेगा सामी नारान विच विशेश तोर देखे युके में बच्छा जाए वाली आयल चलती है प्लस में दूसरी आयल भी चलती है अगर आप विदाउट आयल्स है आपके इंग्लिस में 65% मार्ट है तो यू आर एलिजिबल वन मन्थ और तगरी बन थाइस दिन पर आने फंस दिखाने होते हैं तो यूनिवर्स्टी में आप जाएंगे तो ज् पॉसिबलिटीज है कल ही एक कोलेज होके गया मेरे पास अगर जिन बच्चों ने यहां फे त्री यर की डिग्री कर रखी है त्री यर की डिग्री वह फॉर्थ यर की डिग्री में एडमिशन ले सकते हैं साड़े पांच बैंड 50% मार्क्स ना कैने ला सकता बैचलर यह ओगी व गया इए हो गया बेचलर राण हमें लेसे करने के बाद को वन हीर का पो सट अब मेन मिलेगा और एक मास्टर कर लेते हैं जटे तियारी करके जान देने कि मैं अपनी वीजा दी असेस्मेंट कराउंड चले हैं, मैं केड़े क्वेस्चन्स पुछने ने, वीजा एक्सपर्ट तो की रहे लेनी हैं, इंस्टिटुशन बारे की पुछना है, कोर्स बारे की पुछना है, उदली एक मिला होंदा है, तो आपको सिरियस होना बढ़ेगा नहीं तो ऐसे ही ठगी के सिकार होते रहोगे आप जूठे दावों में मत जाना कभी भी और थोड़ी से रिसर्च करके जाओ कि जो आपको थोड़ा वहाइब तब अगले परसंट को पगड़ पाओगे कि वह जूठ बोल रहा है हमारी बोलते हैं कि वीजा आ जाएगा और यहीं से मतलब घर से ही जाजमें लेंड करा देते हैं ऑफिस से ही चल यहीं से उड़ा देगे केनड़ा और बच्चे ऐसा सुनना चाहते हैं लेकिन ऐसा नहीं है आविल सज़स्ट के बई देखो पेरेंट्स ने पैसे लगाने है वह व थोड़ा सा रिसर्च करके जाएं थोड़ा सा रिसर्च करके जाएं कैनडा उस्टिलिया निउजलेंड यूग के यूएस यूड़ोप के बारे वे जो भी आपका डेस्टिनेशन है तो वह परसन आपको जूट नहीं बोलेगा जूट बोलेगा था पकड़ सकते हो कि ठोड़ा जोगा तो फिर भी मैं आपको एक टिफ्स देना चाहता हूं जाते व आपने क्या करना है एक तो आप अपना लिकी कि मैंने क्या क्या कुस्टन करड़ें हैं दस बारा कॉश्टन की लाइन वह बना सकते हैं आपना की भी दस कुस्टन्स मैंने पूछने कि भई वहां पर work right कितने मिलेंगे, मैं वहां पर settle कैसे हो सकता हूँ, मेरे को कौन-कौन सी funding चाहिए, मेरे को मेरी family में जो मुझे sponsor करने है, उनके कौन-कौन सी document required है, कि इस बात की क्या guarantee है, कि यह course मेरे को relevant है या नहीं है, इसके outcome क्या होंगे, outcome, मतलब अब इस को में bachelor's को complete करने के बाद मैं इंडिया वापिस आता हूँ, तो मुझे किस किस टाइप की job मिलेगी, या मैं Canada, Australia, New Zealand, Europe में settle होता हूँ, तो वहां मैं कौन-कौन सी job कर सकता हूँ, तो यह questions अगर होंगे, तो definitely जो genuine consultant होगा, जो really counsellors अच्छी होगी, तो वो जिसको knowledge होगा, वही आपको बता पाएगा, अगर नहीं बता पा रहा है, it means वो हवा में बात कर रहा है So please, seminar बहुत होने ने, मेले, बहुत लगने ने, तुसी लाव की में उठोना है, गलता ए है गी है, अपनी तियारी करके जानी है, अपनी कमियां की ने, पिछे की होया, अगे करना की चौने है, यह किस college की course मोटिव की हैगा, तो अडप्ट आई दे नार, PR कदों तक लेनी है की पढ़के वापस होना है, हर माइंड सेट दे नार जाके, question पुछो, चल दे जल दे परदीब जी को, फिर हरेना पंजाब, चंडिगर दिलीच कि थे कि थे कि में की सेमिनार हो रहे हैं, फर्स्ट अप्रेल को हम आ रहे हैं, अम्बाला कर्ण पलाजा, यम्नानेगर दा ओस पुषकर इजैंसी होटल, असंद विर्क पैलेस, और रहतक में है, ब्लेक बक्स कोफी हाउस में, 2nd अप्रेल, कुछेतर होटल 9th प्लानेट, सोनिपत सागर रेस्टोरेंट, कैथल होटल गोल्डन इन, और हिसाद डवल स्पून, 3rd अप्रेल को कर्नाल आ रहे है, होटल 8th प्लानेट, लुद्यानाद, सोरी, लाडवा, ध्रम, साला, अनाज, मंडी, पेवा, खुस्वन पैलेस, और फत्याबाद होटल फ्रेंड्स, 4th अप्रेल को जीन्द में आ रहे है, होटल अभिनंदन, विवानी, स्री, मादव मेहल होटल, नारंगर होटल, रोयल ब्लू, और शिर्षा में आ रहे है, होटल गलैक्सी, 5 अप्रेल को हमारे स्टार्ट हो रहे है, पंजाब में, अमरिसर होटल बेस्ट वेस्टन, बटिंडा और पतियाला भी सेम डे हैं, वो हम आपको वेनू डिकलेर करेंगे, एक दो दिन के अंदर, 6 अप्रेल को जलंदर, दा माया वेनू आपको वेरी सुन डिकलेर करेंगे, बहुत जानकरी डेटेल्च देती है, फिर भी बहुत सारे लोग, तुसी आप, तो अडे दोस्त, मित्तर, सरकल, साक्स, बंदियानों नहीं पता होंदा कि हर्याना, पंजाब, दिल्ली, चंडिगर्च सेमिनार किते हो रहे हैं, एक नमबर फ्लेश किता जा रहे हैं, नोट करके कॉल करो, कि केड़े शेर्च या तो अडे शेर्च केड़े दिन सेमिनार हो रहे हैं, तुसी किस देश दी जानकारी लेनी चाहने हो, केड़े डाकुमेंट लेके जाने चाहिए देने, मैं फेर कह रहे हैं कि ये शो नहीं को अगे देश प्रदेश लाइवदा यूट्यूब चैनल अनो सब्सक्राइब कर लो, ते हर तरह दी जानकारी मिलेगी, प्रदीप जी बहुत मेरे वाद शुक्रिया, दर्शका दावी तनवाद उमीद करांगे, ए सेमिनार तो अड़ेली प्रेक्टिकल लाहे बंद होणगे अपने दोस्त अरनवीर से नुरागे देटान बास से शिकाले।